नागपुर के जरिपट का क्षेत्र में राजकुमार केवल रामानी स्कूल के पास पार्किंग में रखे दो दो पईया वाहन को एक अग्यात आरोपी ने ज्वलन शिल्स द्रव डाल कर आग लगा दी इसमें दोनों वाहन जल गए है यह घटना सिसी टीवी में कैद हो गई एक यूवक ने केवल रामानी स्कूल के पास पार्किंग में खड़ी दो पईया वाहनों को आग लगा दी यह घटना सोमवार की सुबह करीब पाच बज़े के दर्मियान हुई वाहन को आग लगाने वाले आरोपी के करतूत सेसी टीवी कैमरे में कैद हो गई उनकी गांदिभाग में कपड़े की दुकान है सोमवार को सुबह करीब पाच बज़े अग्यात आरोपी ने उनकी दोपईया वाहनों को आग लगा दी आरोपी पैदल आते वे सेसी टीवी कैमरे में नजर आ रहा है वह दोपईया वाहन के पास जाकर खड़ा हुआ उसके पाद दोपईया वाहन को आग लगा कर फरार हो गया घटना के बारे में पता चलने पर जरीपटका पुलिस ने अग्यात आरोपी पर मामला दर्च किया है पुलिस फरार आरोपी के तलाश कर रही है त्या वरून पुलिस टेशने ते भादवी 427 आनी 435 प्रमानी गुणा दाखकल के तरा तालेला है या तिर CCTV मादील आध्यात आरोपी चा जरीपटका पुलिस टेशने इंचा वरू शोत शुरुआ है पुलिस टेश्यात प्रमानी के तलाबका पुलिस टेशने इंचा जर्च कर रही है